हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं Yugandhara स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है learn all subjects with Yugandhara. So friends, आज हम सीखेंगे 7th standard का सब्जेक्ट जनरल साइंस। सो जैसे कि आप वीडियो लेक्चर में देख रहे हैं, हमारा 7th standard का जनरल साइंस का टेक्स्ट बुक हमारे सामने ही है। So let's start. So first chapter का नाम है The Living World Adaptations and Classification. First chapter का नाम क्या है? The Living World Adaptation and Classification. A great variety of plants is found on the earth. तो देखिए, अर्थ पर, पृथ्वी पर अनेक प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती है, प्लांट्स पाए जाते हैं। Some plants have colourful flowers. कुछ प्लांट्स के कलरफुल फूल होते हैं, फ्लावर्स होते हैं। Some plants grow in water, whereas some are to be found in deserts which have a scarcity of water. It means कुछ प्लांट्स, कुछ वनस्पतियां वाटर में मीन्स पानी में पाई जाती है, तो कुछ वनस्पतियां पानी के अभाव वाले डेजर्ट्स मीन्स मीन्स पानी के अभाव वाले मरुस्थली प्रदेशों में पाई जाती है, डेजर्ट्स में पाई जाती है। Some plants are found only in snowy regions. और कुछ वनस्पतियां, कुछ प्लांट्स स्नोई रीजन्स में पाए जाते हैं। Some plants cannot be seen without a microscope, whereas some are huge in size. तो कुछ प्लांट्स माइक्रोस्कोप के बिना दिखाई नहीं देती, तो कुछ ह्यूज इन साइज होती है। Like plants, animals too show diversity. तो देखिए, जैसे कि प्लांट्स में हम डाइवर्सिटी को देख सकते हैं, वैसे ही एनिमल्स में भी हम डाइवर्सिटी देखते हैं। डाइवर्सिटी मीन्स विविधता। Okay, some are unicellular, others multicellular. Some are vertebrates, whereas others are invertebrates. Means कुछ एनिमल्स यूनिसेलुलर होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, एंड अदर्स मल्टीसेलुलर। और बाकी जो एनिमल्स होते हैं जो यूनिसेलुलर नहीं होते वो मल्टीसेलुलर होते हैं, मीन्स बहु कोशिकाएं होती हैं। Some are vertebrates whereas others are invertebrates. This world is full of a variety of animals, aquatic, terrestrial, amphibian, reptilian, aerial, etcetera. तो देखिए, कुछ एनिमल्स वर्टिब्रेट्स होते हैं, मीन्स पृष्ठवंशीय होते हैं, whereas others are invertebrates, means कुछ एनिमल्स अपृष्ठवंशीय होते हैं। ओके, और उसी प्रकार से This world is full of variety of animals like aquatic, terrestrial, amphibian, reptilian, aerial etcetera. तो देखिए हमारा विश्व अनेक प्रकार के प्राणियों से भरा हुआ है। तो यहाँ पे हमें कौन-कौन से टाइप्स बताए हैं? एक्वेटिक मीन्स जलचर, टेरेस्ट्रियल मीन्स थलचर, एम्फीबियन मीन्स उभयचर, रेप्टिलियन मीन्स सरीसृप और एरियल मीन्स नभचर। तो देखिए ऐसे अनेक प्रकार के प्राणियों से, एनिमल से हमारा वर्ल्ड, हमारा विश्व भरा हुआ है। These observations give rise to the question, how did this great diversity come into being? तो देखिए ये जो टाइप्स हमने देखे, ये टाइप्स देखकर क्या एक क्वेश्चन उपस्थित होता है कि how did this great diversity come into being? Means living things में, सजीवों में इतनी डाइवर्सिटी, इतनी विविधता किन कारणों से आई होगी? Are the plants and animals from Kashmir and Rajasthan of the same type? Kashmir इन प्रदेशों में पाए जाने वाले एनिमल्स और प्लांट्स क्या एक ही प्रकार के होते हैं? Can you elaborate on any differences between the two? तो उनमें आप कौन से डिफरेंसेस बता सकते हैं इन दोनों में? Coniferous trees like pine and deodar flourish in snowy regions like Kashmir. तो देखिए कश्मीर जैसे स्नोई रीजन मीन्स बर्फीले प्रदेश में देवदार और पाइन जैसे कोनिफेरस ट्रीज बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। However, in the deserts of Rajasthan, plants like cactus and acacia means babul are to be found. तो देखिए राजस्थान जैसे डेजर्ट प्रदेश में एकेसिया एंड कैक्टस जैसे प्लांट्स बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। The camel, a desert animal, is not found in Kashmir. What is the reason for this differences? और इसी प्रकार से डेजर्ट में रहने वाला कैमल मीन्स ऊंट कश्मीर में नहीं पाया जाता। What is the reason for this differences? तो इसका रीजन क्या है? तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें पिक्चर 1.1 में डेजर्ट में जो प्लांट्स पाए जाते हैं उनकी हमें फोटो दी है और कुछ एनिमल्स के भी हमें फोटो दिखाई दे रहे हैं। सो, अब हम इसका डिटेल में स्टडी करेंगे। सो फर्स्ट पॉइंट है अडाप्टेशन मीन्स अनुकूलन। Okay, gradual changes occur in the body parts and also in the behavior of organisms which helps them to adjust to their surroundings. तो देख सकते हैं प्रत्येक लिविंग थिंग्स या तो प्रत्येक सजीव जिस सराउंडिंग में, जिस परिसर और वातावरण में रहता है, उससे एडजस्ट होने के लिए उसके बॉडी के ऑर्गेनिजम्स में और जीवन यापन की पद्धति में टाइम के अनुसार, समय के अनुसार such a changes are called adaptations. They take place over a long period of time. तो क्या कहा है? प्रत्येक सजीव जिस परिसर और वातावरण में रहता है, जिस सराउंडिंग में रहता है, उससे एडजस्ट होने के लिए उसके बॉडी पार्ट्स में and in the behaviour of organisms means जीवन यापन की पद्धति में टाइम अनुसार, समय अनुसार चेंजेस होने वाले, घटित होने वाले परिवर्तनों को क्या कहते हैं? एडाप्टेशन कहते हैं, मीन्स अनुकूलन कहते हैं। ओके, नेक्स्ट हमें यहाँ पे एक चार्ट दिया है एडॉप्टेशन इन प्लांट्स। तो अब हमें प्लांट्स में जो एडॉप्टेशन होता है वो हमें देखना है। Observe and complete the chart, include other plants from your own region too. It means हमें ऑब्जर्व करना है और ये चार्ट कंप्लीट करना है। आपके एनवायरनमेंट में, आपके ओन रीजन में पाई जाने वाली जो वनस्पतियां होती है, जो प्लांट्स होते हैं, हमें इनके एग्जाम्पल्स यहाँ पे देने हैं। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे चार्ट। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल हमें क्या दिया है, प्लांट लोटस। तो लोटस का जो प्लांट होता है उसका आवास कहाँ पे रहता है? तो ये एक्वेटिक होता है, it means ये पानी में रहता है, इसलिए हैबिटेट हमें क्या बताया है, aquatic. Next type of root, तो इसके रूट का टाइप कौन सा रहता है, फाइबरस मीन्स तंतुमय। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लीव्स, इसके लीव्स के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या पाई जाती है, तो large and round with waxy layer. इसके जो लीव्स होते हैं, इसके जो पत्ते होते हैं वो लार्ज होते हैं and round with waxy layer होते हैं। नेक्स्ट है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेम, और उसकी स्टेम्स की क्या विशेषताएं होती है, तो उसके स्टेम्स हॉलो एंड फ्लेक्सिबल होते हैं। ओके, तो इसी तरह से आप अपने सराउंडिंग में नेक्स्ट जो टू एग्जाम्पल्स दिए हैं, कैक्टस एंड बनियान ट्री, इन दोनों का ऑब्जर्वेशन करके ये चार्ट फिलअप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे adaptation in aquatic plants, means जलीय प्लांट्स का एडॉप्टेशन। तो ट्राई दिस में हमें क्या बताया है, visit various water bodies such a river, brook, pond, lake in your surroundings. What differences do you observe between terrestrial and aquatic plants? It means आपके सराउंडिंग में रिवर मीन्स नदी, ब्रुक मीन्स नाले, pond means तालाब एंड लेक। इन जैसे वेरियस वाटर बॉडीज को हमें ऑब्जर्व करना है जो भी हमारे सराउंडिंग में है। What differences do you observe between terrestrial and aquatic plants? तो देखिए टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक प्लांट्स में हमें क्या डिफरेंसेस दिखाई देते हैं ये हमें नोट करना है। ओके, सो यहाँ पे पिक्चर 1.2 में हमें एक्वेटिक प्लांट्स के फोटो दिखाई दे रहे हैं। Some of the aquatic plants are firmly rooted in the soil at the bottom of the water bodies. तो देखिए जलाशय में पाई जाने वाली प्लांट्स में, वनस्पतियों में, उनमें से कुछ प्लांट्स के रूट मीन्स जड़ें जलाशय के तल की मिट्टी को, सॉइल को दृढ़ता से पकड़े रखती है। Their stems are submerged while leaves and flowers float on the surface. और उनके तने, स्टेम्स मीन्स तने, वाटर में, पानी में डूबे हुए और उनके लीव्स और फ्लावर्स पानी पर फ्लोट करते हैं, मीन्स तैरते रहते हैं। However, some plants are entirely afloat, their roots are not anchored in the soil. तो देख सकते हैं पाया जाता है कि कुछ प्लांट्स, कुछ वनस्पतियां जड़ों सहित पानी पर तैरती है। The surface of leaves and stems of many aquatic plants are covered with a waxy layer. Leaves of some aquatic plants are thin and slender like a rib. This shape helps them to withstand fast currents of water. Air spaces in stems and petioles of aquatic plants are useful for floating in water. तो देखिए इसका मीनिंग क्या है, जैसे कि आप यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं कि अधिकतम जलीय वनस्पतियों की लीव्स मीन्स पत्तियों और तनों में मीन्स स्टेम्स में मीन्स पत्तियों और तनों जैसे अंगों पर वैक्सी लेयर मीन्स मोमयुक्त पदार्थों की पतली लेयर होती है। Leaves of some plants, aquatic plants are thin and slender like a ribbon. और कुछ प्लांट्स की पत्तियां, कुछ प्लांट्स के लीव्स रिबन जैसी पतली होती है। This shape helps them to withstand fast current of water. तो देखिए इसी कारण से प्लांट्स पानी का तेज प्रवाह सहन कर सकती है। Air spaces in stems and petioles of aquatic plants are useful for floating in water. तो देखिए स्टेम्स और पेटियोल्स में जो हवा होती है ये प्लांट्स को पानी पर तैरने के लिए उपयोगी होता है। देखिए, तो देखिए यहाँ पे हम फोटो में देख रहे हैं कि लोटस का फ्लावर पानी पे कैसे तैर रहा है और उसके लीव्स भी कैसे होते हैं, उस पे वैक्सी लेयर होते हैं। और यहाँ पे पिक्चर 1.3 में हम लोटस स्टॉक भी देख रहे हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे adaptation in desert plants. Take two potted plants, one a cactus and the other a leafy plant. तो देखिए यहाँ पे हमें दो पॉटेड प्लांट्स लेने हैं, एक लेना है कैक्टस का और दूसरा लेना है leafy plant. Tie plastic bags loosely around the leaf, leaves of these plants and keep them in sunlight from early in the morning. तो देखिए हमें क्या करना है, दोनों ही पॉटेड प्लांट्स की लीव्स के मीन्स पत्तियों के चारों ओर प्लास्टिक के बैग फुलाकर हमें उसे बांधनी है और गमले को सुबह से धूप में रखना है। Okay, in the afternoon bring those pots into the classroom and observe them. और उन गमलों को दोपहर में हमें अपने क्लासरूम में लाकर उसे ऑब्जर्व करना है। Has the same quantity of water collected in both bags? तो हमें क्या ऑब्जर्व करना है कि क्या दोनों बैग्स में, दोनों थैलियों में पानी की क्वांटिटी, पानी की मात्रा समान दिखाई देती है? Desert plants are either leafless or their leaves are like small needles or have been modified into thorns. तो देखिए डेजर्ट के प्लांट्स में लीव्स नहीं होती, मीन्स पत्तियाँ नहीं होती, और their leaves are like small needles और have been modified into thorns. में हिम प्रदेश में जो प्लांट्स होते हैं उनका हमें एडॉप्टेशन देखना है। In what way are sloping branches useful to plants in a snowy region? Means हमें यहाँ पे क्या पूछा है, बर्फीले प्रदेश की वनस्पतियों में, स्नोई रीजन्स की प्लांट्स में उनकी स्लोपिंग ब्रांचेस का क्या उपयोग होता है? So plants of snowy regions mainly include conifers like deodar and pine. तो देखिए स्नोई रीजन की प्लांट्स में प्रमुख रूप से देवदार और पाइन जैसे कोनीफेर्स प्लांट्स का समावेश होता है। These trees are conical in shape due to their sloping branches. तो देखिए उनका आकार कॉनिकल इन शेप मीन्स शंकु जैसा होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे फोटो में हमें दिखाई दे रहा है कि इनका आकार शंकु जैसा कैसे दिखता है, कॉनिकल इन शेप कैसे दिखाई देता है। Okay, in the heavy snowfall and extreme cold in these regions, their conical shape prevents the snow from accumulating on the tree and the thick bark helps the tree to withstand the cold. इसका मीनिंग क्या है? तो देखिए उनके लीव्स की रचना, उनकी ब्रांचेस की रचना स्लोपिंग होती है और इन स्नोई रीजन्स में बहुत ही स्नोफॉल और एक्सट्रीम कोल्ड मीन्स अधिक ठंड होती है and the thick bark helps the tree to withstand the cold. तो देख सकते हैं शंकु के आकार के कारण इन प्लांट्स पर बर्फ नहीं जमती और इसी प्रकार अपनी मोटी छाल के कारण वे कोल्ड में, ठंड में भी निर्वाह कर सकते हैं। ओके, तो देखिए पिक्चर 1.5 में हमें क्या दिखाया है देवदार ट्री। स्नोई रीजन में जो देवदार ट्री होता है वो हमें यहाँ पे दिया है। सो फ्रेंड्स, इस चैप्टर का रिमेनिंग पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो आज का वीडियो लेक्चर आपको अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिए और वीडियोस को शेयर भी कीजिए, और अगर आपने अभी तक चैनल को अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। So friends, see you in the next video. Bye bye for now, take care.